Pressure sore, bed sore. Pressure sore मतलब किस localize ulceration of the skin tissue is known as a bed sore. अगर हम एक किसी भी एक लोकलाइज एरिया, लोकलाइज स्किन पे या फिर एरिया पे अल्सर हो जाता है उसको हम बेड सोर कहते हैं। Client lying on same position for prolong period, pressure और बोनी प्रोमिनेंट। अगर क्लाइंट किसी भी सेम पोजीशन में बहुत लंबे समय तक लेटा है तो उसके, उसको प्रेशर, उस बोनी प्रोमिनेंट में प्रेशर आएगा और प्रेशर के कारण जो ब्लड सर्कुलेशन होता है वो डिक्रीज हो जाता है और उसके कारण इस्चीमिया हो सकता है और उससे सेल डैमेज हो जाते हैं और उसको नेक्रोसिस कहते हैं। इसके कॉजेस, इसके कॉजेस क्या क्या होते हैं? मॉइस्चर होते हैं, pressure and friction. And risk factor क्या क्या इसके होंगे? बेड रिडन पेशेंट जो लंबे समय तक बेड, बेड रेस्ट पे होते हैं, coma patient, paralysis patient, unconscious patient, diabetes mellitus patient and very thin patient. Obese patient को भी बेड सोर होने की संभावना होती है। और कॉमन, कॉमन प्रेशर पॉइंट इसका क्या क्या है? Occipital area, scapula, elbow and sacrum most common होता है। फर्स्ट, फर्स्ट सैक्रम होता है और second most common cause heel होता है। प्रेशर पॉइंट सुपाइन पोजीशन में अगर पेशेंट है तो उसको ऑक्सीपुटल एरिया ऑफ हेड में प्रे-, प्रेशर पड़ सकता है, स्कैपुला पे, सैक्रम पे और एल्बो एंड हील पे बेड सोर हो सकता है। और प्रोन पोजीशन में अगर पेशेंट लेटा हुआ है तो उसके ईयर पे हो सकता है, ईयर पे बेड सोर हो सकता है, चीक पे हो सकता है, ब्रेस्ट फी-, फीमेल के ब्रेस्ट में हो सकता है और मेल के जेनाइटल एरिया में हो सकता है एंड नी जॉइंट पे हो सकता है एंड टो पे हो सकता है। और लेटरल पोजीशन पे ईयर पे, चीक पे, acromion process of shoulder, ribs पे हो सकता है, ग्रेटर ट्रोकेंटर ऑफ हिप पे हो सकता है, मैलियस लैटरल, मैलियस लैटरल मतलब जो पैर के पैर में दोनों साइड से जो हड्डी निकला रहता है उस पर भी बेड सोर हो जाता है। और stage of bed sore, degree of bed sore, इसमें फर्स्ट स्टेज में क्या होता है? Seen inflammatory sign and redness, warm swelling and pain. Bed sore के फर्स्ट स्टेज में सिर्फ और सिर्फ रेडनेस दिखाई देता है, वार्म होता है एंड स्वेलिंग एंड पेन होता है। फर्स्ट स्टेज में स्किन इज इंटैक्ट हो जाएगा, in skin is not break down, red discolouration of skin हो जाएगा। एंड सेकेंड स्टेज में क्या होता है? सेकेंड स्टेज ऑफ बेड सोर में, uh, damage epidermis and dermis but subcutaneous tissue are not visible. Epidermis and dermis, subcutaneous tissue, uh, इसमें एपिडर्मिस और डर्मिस डैमेज होते हैं लेकिन सबक्यूटेनियस, सबक्यूटेनियस टिश्यू नॉट विजिबल होता है। And, and skin not intact होगा, ब्लिस्टर फॉर्मेशन होगा, pl-, pus and water. Second stage में ब्लिस्टर फॉर्मेशन होता है जिसमें पस और वाटर निकलता है और पर्पल स्किन स्किन का कलर जो होता है वो पर्पल कलर हो जाता है। और third stage of third bed sore, third stage में क्या होता है, completely damage epidermis and dermis हो जाएगा and which subcutaneous are visible. Second stage में डैमेज एपिडर्मिस और डर्मिस डैमेज हो जाता है, लेकिन सबक्यूटेनियस टिश्यू विजिबल नहीं होता है। लेकिन थर्ड स्टेज में कंप्लीटली डैमेज हो जाता है एपिडर्मिस एंड डर्मिस और सबक्यूटेनियस टिश्यू जो होता है वो विजिबल होता है और इसमें पेन एब्सेंट होता है और इसका स्किन कलर ब्राउन कलर हो जाता है, brown colour appearance of skin हो जाता है। और फोर्थ स्टेज में complete damage epidermis, dermis and subcutaneous tissue in which, इसमें कंप्लीट इसमें कंप्लीट तरीके से एपिडर्मिस, डर्मिस और सबक्यूटेनियस टिश्यू जो होते हैं वो डैमेज हो जाता है और in which bone, tendon, ligament are visible, इसमें बोन, टेंडन, लिगामेंट जो होता है विजिबल हो जाते हैं एंड मसल्स, इसमें भी पेन एब्सेंट होता है, black colour appearance of skin हो जाता है, स्लज वुंड पस फॉर्मेशन होता है और नेक नेक्रोटिक टिश्यू हो जाता है और डेड टिश्यू हो जाता है। असेसमेंट, इसमें असेसमेंट कैसे करते हैं, ब्रैडन स्केल से इसको असेसमेंट किया जाता है। मॉइस्चर एक से चार नंबर दिया जाता है, एक्टिविटी में एक से चार नंबर, न्यूट्रिशन में एक से चार नंबर, मोबिलिटी में भी एक से चार और सेंसरी परसेप्शन में भी एक से चार नंबर और सिक्स नंबर में फ्रिक्शन, फ्रिक्शन में एक से तीन नंबर दिया जाता है। इसमें रेंज मिनिमम सिक्स होते हैं और मैक्सिमम ट्वेंटी थ्री होता है। अगर नाइन से कम है तो very high risk of bed sore होगा। अगर दस से बारह के बीच में है तो high risk of bed sore होता है। तेरह से चौदह के बीच में है तो moderate risk of bed sore होगा और पंद्रह से अठारह के बीच में है तो mild risk of bed sore होता है। और अगर उन्नीस से ज़्यादा है या उन्नीस है तो no risk of bed sore होगा। And prevention, keep clean and dry skin, change position every two hours. Patient को हर दो घंटे में पोजीशन चेंज करवाना रहता है। And use air and water mattress and massage affected area. Treatment, high protein diet देना है, बेड सोर वाले पेशेंट को हाई प्रोटीन डाइट देना है, विटामिन सी देना है, minerals zinc increase healing process, water proof ointment देना है, zinc oxide and topical insulin देना होता है। हंड्रेड वाट का बल्ब जो होता है वो पैंतालीस सेंटीमीटर की दूरी में बेड सोर साइट रखा जाता है और इसका होल्डिंग टाइम जो होता है दस मिनट होता है, जिससे कि स्किन ड्राई होता है और इम्प्रूव सर्कुलेशन होता है और इंक्रीज वुंड हीलिंग होता है।